वहीं रखी जाए तो पूरा देश भर पेट भोजन कर लेगा, ये एक साथ चाहिए, देश भुक मरी का शिकार नहीं, सहीं व्यवस्था के एपसेंस का शिकार है। 21 मिलियन टन गी हूँ, वेस्ट होता है देश में, लेकिन किसी गरीब को नसीब नहीं होता। एक सरवे के नुसार देश की जितनी आबादी है, उससे दोगुना खाना डेली बनता है, देश में, लेकिन फिर भी लोग देश में भूक से मर रहे हैं, बच्चे कुपोशन के शिकार हैं। एगरिकल जन मिनिस्ट्री की हिसाब से, पचास हजार करोड का खाना देश में हर साल घटर में बहाया जाता है। उसका कारण है कि उन जमीनों से जंगल काट दिये गए, ताकि खेदी की जा सके और लोगों का पेट भर सके, लेकिन इस भारी कीमत पर हम जो अनाज उप जाते हैं, उसे खाते नहीं, फेक देते हैं। सोचिए कितना नुकसान हो रहे आपके खाने को वेस्ट करने की आदत से। तीन सो मिलियन लीटर तेल हम रोज जलाते हैं, उस खाने को पकाने के लिए जो नालियों में बहा दिया जाता है। अगर इंसान हैं, तो प्लीज, राशन का समान उतना ही खरीदें, जितनी जरूरत हो। आफर्स के चक्कर में ज्यादा कभी न लें, क्योंकि वो कूड़े दान में ही जाएगा। 20 प्रतिशत समान हम भारती जो खाने के लिए खरीदे हैं, वो फेक देते हैं, स्टेटिस्टिक्स को ध्यान में रखें, दिमाग में रखें। बाजार से सबजीया लेकर आते वक्त ध्यान देगी घर में कितनी इस्तमाल होगी और कितनी वेस्ट होगी। हरी साग भाजियों को पहले बना कर खत्म करें, अन्यता फेकने में जाएगी। दिन का खाना बच गया है तो उसे रात में फ्रिज से निकाल कर इस्तमाल कर ले। दूसरे दिन का प्लान करेंगे तो खराब हो सकता है। रात में बचे तो उसे ब्रेकवस कर ले। अगर ऑफिस में काम करते हैं या किसी भी जॉब में हैं जाग केंटेन की सुईधाएं उपलब्ध हैं या कोई होटल आपके पहचान का है जाग खाना रात में बच जाता है तो मैनेज कीजिए उनके साथ मिलकर। कांटेट कीजिए अपने आसपास के एंजी उसको वो हेल्प करेंगे ये खाना जरूरत मंदों तक पहुचाने के लिए शादी पार्टियों में भी चीज की जा सकती है और इन सबसे बड़ी बात आप सभी युवाओं से देश के यूथ से विनती है कि जब कभी बाहर आउ जहां से हूँ वहां की बात करता हूँ भारत करेने वाला हूँ भारत की कहानी कहूंगा एक कहावत है मेरे देश में जहां अन्न का अपमान होता है वहां लक्षमी नहीं आती जिस घर में खाने की बेजज़ती होती है वहां बरकत नहीं होती तो इतना ही कहेंगे उतना ही ल भाग जाने के लिए नहीं तो कि आप तो भाग जाएंगे पर आपकी अंतरात्मा कचोड़ती रही आपको धन्यवाद